Hello, good morning everybody. I am P L Nareda, Assistant Professor, Government College Kanwas, and today I will teach you Alexander's Feast or the Power of Music. ये जो कविता है Alexander's Feast या Power of the Music, John Dryden के द्वारा लिखी गई है। जॉन Dryden नियो क्लासिकल कवि है और अंग्रेजी साहित्य में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। आज हम जो कविता पढ़ने जा रहे हैं वो मुख्य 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 प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती है और ये बीए पार्ट फर्स्ट के कोटाuniversity के syllabus में भी सम्मिलित है, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिए। Alexander's feast यानी एलेग्जेंडर की दावत और the power of music या संगीत का प्रभाव। अलेक्जेंडर ने पर्शिया को जीत लिया था और इसी खुशी में दावत चल रही है। कविता का एक और टाइटल क्या है? The power of music, संगीत का प्रभाव। क्योंकि इस कविता में हम देखेंगे किस तरह से टाइमोथियस जो संगीतकार है वो विभिन्न प्रकार के संगीत प्रोड्यूस करता है, उत्पन्न करता है और जैसे जैसे वो संगीत उत्पन्न करता है वैसे वैसे ही संगीत का प्रभाव अलेक्जेंडर पे पड़ता है, वहाँ की पब्लिक पे पड़ता है। हमने अक्सर देखा है जब कहीं पे कोई भजन चल रहे हों या आर्केस्ट्रा चल रहे हों तो जैसे ही लोगों का मनचाहा संगीत आता है तो वे डांस करने लग जाते हैं और वैसा ही प्रभाव यहाँ पर भी इस कविता में हमें देखने को मिला है। कविता जॉन Dryden ने लिखी है। जॉन Dryden सोलह सौ इकतीस से सत्रह सौ के बीच में रहे हैं। John Dryden is a great poet of the Restoration era. John Dryden जो है रेस्टोरेशन काल के, एरा का मतलब होता है काल, रेस्टोरेशन काल के प्रतिनिधि कवि रहे हैं। He remained poet laureate of England for some time. कुछ समय के लिए वो इंग्लैंड के पोइट लॉरेट भी रहे। He wrote many poems and plays also. उन्होंने बहुत सारे पोएम्स और प्लेज लिखे। He was a great poet and dramatist. वो एक कवि भी है और एक नाटककार भी। He become a Roman Catholic. वो रोमन कैथोलिक बन गए। For this reason he was discarded from the post of poet laureate. और इसी वजह से उनको पोइट लॉरेट के पद से निष्कासित कर दिया गया।
Dryden was requested to write an ode. Dryden से रिक्वेस्ट की गई कि एक ओड लिखें। ओड क्या होता है? ओड एक लंबी कविता होती है। Ode is a long lyric poem, long lyric होती है ये, जिसकी भाषा उत्कृष्ट होती है। अगर आपको ओड के बारे में विस्तार से जानना है तो चैनल पे जाइए, प्लेलिस्ट में आपको लिटरेरी टर्म्स और लिटरेरी हिस्ट्री में ओड नामक वीडियो अलग से मिल जाएगा और आप विस्तार से ओड के बारे में जान सकेंगे। He wrote two odes, उसने दो ओड लिखी। Dryden ने दो ओड लिखी। एक ओड थी a song for Saint Cecilia in sixteen hundred eighty seven और दूसरी लिखी Alexander's feast sixteen hundred ninety seven. दोनों ओड के बीच में दस साल का डिफरेंस है। These odes were written to celebrate Saint Cecilia's day. और जो दोनों ओड थी सेंट सेसिलिया जो कि संगीतकारा, संगीत की जननी है, उसकी याद में लिखी गई है। सेंट सेसिलिया डे बाईस नवंबर को मनाया जाता है और उसी की याद में दोनों ओड लिखी गई है। अब हम यहाँ पर जो हमारी Alexander's feast जो ओड है इसके बारे में देखते हैं। It is a poem about the ability of music to influence human emotion and behaviour. ये कविता, इस कविता का थीम क्या है? इस कविता का थीम है एबिलिटी ऑफ म्यूजिक, संगीत की योग्यता, influence human emotion and behaviour, किस तरह से मनुष्य के इमोशन को और उसके व्यवहार को प्रभावित करती है। इन्फ्लुएंस का मतलब होता है प्रभावित करती है, यानी संगीत का प्रभाव किस तरह से मनुष्य के इमोशंस को और उसके व्यवहार को प्रभावित करता है। The poem begins with the description of a feast. कविता की शुरुआत एक दावत से होती है। सभी लोग बैठे हैं, अलेक्जेंडर महान जो है वो उनके बीच में बैठा है ऊंचे सिंहासन पे। Alexander defeat the Persian army and capture Persepolis. Alexander ने पर्शिया की जो आर्मी थी उसको हरा दिया और पर्सपोलिस जो वहाँ का राजा था उसको उन्होंने कैप्चर कर लिया। A bard named Timotheus accompanies the event with a musical performance. वहाँ पे एक संगीतकार है जिसका नाम है टाइमोथियस। वो विभिन्न प्रकार के म्यूजिक को परफॉर्मेंस करता है। परफॉर्मेंस मतलब प्रस्तुत करता है। He plays five musical pieces. वो पांच प्रकार के संगीत प्रस्तुत करता है, पांच प्रकार के संगीत गाता है। He begins with a song that glorifies Alexander. सबसे पहले वो ऐसा संगीत गाता है जिससे अलेक्जेंडर को गौरवान्वित करता है। ग्लोरीफाई मतलब गौरवान्वित करता है।
The second song arouses zeal for war. Timotheus जो है उसके बाद युद्ध से संबंधित गीत गाता है। जीएल जीएल मतलब उत्साह, फॉर वार युद्ध के लिए। ऐसा गीत गाता है कि अलेक्जेंडर महान जो है युद्ध के लिए उत्साहित हो जाता है। The bard then evokes Bacchus, the god of wine and war, encouraging the king to drink. इसके बाद अलेक जो टाइमोथियस है वो युद्ध के देवता बेकस के बारे में गीत गाता है, जो शराब के भी देवता है, और राजा को ड्रिंक करने के लिए उकसाता है। The third describe the fall of the Persian king Darius second. तीसरा जो संगीत है वो दया के बारे में है, पिट्टी पतन के बारे में है। डेरियस सेकंड के बारे में वो बताता है कि किस तरह से डेरियस सेकंड का पतन हुआ और वह किस तरह से मृत्यु को प्राप्त हुआ। इन सब चीज़ों को सुन करके अलेक्जेंडर जो है दया की भावना से भर जाता है। He was alone on the battlefield. Darius second battlefield पे अकेला पड़ा हुआ था। The fourth song is about the love for Thais. और फिर जो चौथा संगीत है वो थाइस के प्रति प्रेम को दिखाता है। थाइस अलेक्जेंडर की बिलव्ड मानी जाती है। He praises the beauty of Thais. वह थाइस की ब्यूटी की प्रशंसा करता है, अलेक्जेंडर्स बिलव्ड, जो कि अलेक्जेंडर की बिलव्ड है। She was the beloved of Alexander. At last Timotheus sings of vengeance. और अंत में अलेक टाइमोथियस जो है बदला लेने के लिए गीत गाता है। वेंजिनेंस का मतलब होता है बदला लेना। The poem ends with a comparison of Timotheus and the Catholic martyr Cecilia. और इस कविता का अंत, इस ओड का अंत होता है टाइमोथियस और सेसिलिया की कंपैरिजन से। कंपैरिजन मतलब तुलना, किस तरह से टाइमोथियस ने संगीत का प्रभाव दिखाया और किस तरह से सेसिलिया जो है वाद्य यंत्रों की जो खोज करता थी, उसने किस तरह से वाद्य यंत्रों का आविष्कार करके संगीत के प्रभाव को बढ़ाया है, उन दोनों में तुलना करता है और उसी के साथ कविता का अंत हो जाता है। Cecilia enlarge the scope of music. Cecilia ने एनलार्ज किया था, एनलार्ज मतलब वृद्धि की थी, स्कोप ऑफ म्यूजिक संगीत के स्कोप में। So she possess a natural talent for music, इसीलिए उसके अंदर संगीत के प्रति एक वास्तविक टैलेंट है। उसके मन में संगीत के प्रति एक अच्छी प्रतिभा है। Timotheus could easily yield the prize of the best musician to Cecilia. Timotheus जो है सेसिलिया को बेस्ट म्यूजिशियन का प्राइज दे सकता है, और या फिर both Cecilia and Timotheus Could divide the honour equally, या फिर सेसिलिया टाइमोथियस जो है दोनों उसको डिवाइड कर सकते हैं, दोनों बांट सकते हैं बराबर बराबर, क्योंकि दोनों ने संगीत के क्षेत्र में बहुत अभूतपूर्व वृद्धि की है। ये इस कविता का सार है। यानी कविता में पांच तरह के संगीत आप पढ़ेंगे और उन पांच तरह के संगीत में क्या क्या पढ़ेंगे ये मैंने अभी आपको बताया। यही कविता का सार है। अब हम कविता की शुरुआत करते हैं। A song in honour of Saint Cecilia's Day, ये जो गीत है इसको हम ये भी कह सकते हैं सेंट सेसिलिया डे के ऊपर लिखा गया एक संगीत।
It was the royal feast for Persia won. It was the royal feast, शाही दावत चल रही है, फॉर पर्शिया ऑन, क्योंकि पर्शिया को जीत लिया है, पर्शिया के ऊपर विजय प्राप्त की है, इसलिए शाही दावत चल रही है। What is the reason of the feast? दावत का क्या कारण है? क्योंकि पर्शिया को जीत लिया है। युद्ध के बाद अलेक्जेंडर ने जो है पर्शिया को जीता है, इसलिए दावत चल रही है। It was the royal feast for Persia won, क्योंकि पर्शिया को जीत लिया है। किसने जीता है? फिलिप्स वॉरलाइक सन, फिलिप्स के बहादुर बेटे के द्वारा। वॉरलाइक का मतलब होता है बहादुर, सन बेटे द्वारा। फिलिप्स अलेक्जेंडर के पिता के लिए आया है। फिलिप्स के बहादुर बेटे द्वारा पर्शिया को जीत लिया है, इसलिए ये पार्टी चल रही है। Aloft in aweful state the god like hero sat. Sat मतलब बैठा हुआ है, स्टेट का मतलब होता है स्थिति। अलोफ्ट यानी ऊंची, अवेफुल यानी शानदार, ऊंची और शानदार स्थिति में the god like hero, god के जैसे दिखने वाला हीरो सेट बैठा हुआ है। यहाँ अलेक्जेंडर के बारे में बताया जा रहा है कि अलेक्जेंडर जो है ऊंचे और शानदार स्थिति में या सिंहासन पे बैठा हुआ है। The god like hero sat, कैसा दिख रहा है? गॉड लाइक, वो ईश्वर के जैसा दिखने वाला हीरो है। On his imperial throne, imperial मतलब शाही, थ्रोन मतलब सिंहासन, वह उसके शाही सिंहासन पे ऊंची स्थिति में बैठा हुआ है। His valiant peers were placed around. Valiant का मतलब होता है बहादुर, पियर्स मतलब साथी, प्लेस अराउंड बैठे हुए हैं चारों ओर। उसके जो बहादुर सिपाही है, वेलिएंट पियर्स, उसके बहादुर सिपाही, अलेक्जेंडर के जो बहादुर सिपाही हैं वो भी प्लेस अराउंड चारों ओर बैठे हैं। अलेक्जेंडर के बहादुर योद्धा जो है वो उसके चारों ओर बैठे हैं। अलेक्जेंडर ऊंचे सिंहासन पे बैठा हुआ है, शाही सिंहासन पे बैठा हुआ है, और उसके साथी जो है वो उसके चारों ओर बैठे हैं। Their brows with roses and with myrtle bound. Their brows उनके ललाट पे, जो साथी उसके बेटे हैं योद्धा, उनके ललाट पे विद रोजेज गुलाब, विद मार्टल और मार्टल के फूल बाउंड बंधे हुए हैं। उन योद्धाओं के ललाट पे, ललाट जो होता है सर, उसके ऊपर गुलाबों के और मार्टल के फूल बंधे हुए हैं, यानी उनकी मालाएं बंधी हुई है। क्यों बंधी हुई है? So should desert in arms be crown, क्योंकि यहाँ पर रेगिस्तान में क्राउन ताज है, डेजर्ट का मतलब होता है रेगिस्तान। सो should desert, ऐसा ही यहाँ होता है, the arms इन योद्धाओं के लिए बी क्राउन ताज। यहाँ पर जहाँ उन्होंने पर्शिया को जीता है वहाँ पर ऐसा ही इनके लिए ताज होता है, क्योंकि यहाँ पर ताज की व्यवस्था कहाँ से की जाए, रेगिस्तान में ताज की व्यवस्था कहाँ से की जाए, इसलिए गुलाब और मार्टल के फूल जो है वही उनके लिए ताज है। The lovely Thais by his side, खूबसूरत साइड थाइस जो है वो उसकी बगल में है। सेट मतलब बैठी हुई है, like a blooming eastern bride, और वो ब्लूमिंग ईस्टर्न ब्राइड की तरह लग रही है। Like a blooming eastern bride, blooming मतलब खिली हुई पूर्वी दुल्हन की तरह लग रही है। The lovely Thais, Thais Alexander की बिलव्ड का नाम है, अलेक्जेंडर की प्रेमिका है थाइस। बाय his side जो उसकी बगल में बेटी है, सेट मतलब बेटी है, like a blooming eastern bride, और वह खिली हुई पूर्वी दुल्हन की तरह लग रही है। यहाँ पर थाइस के कुछ और भी विशेषण हैं। इन फ्लावर ऑफ यूथ, जवानी का फूल, ब्यूटीज प्राइड, खूबसूरती का घमंड, ब्यूटीज प्राइड खूबसूरती का घमंड, फ्लावर ऑफ यूथ युवावस्था का फूल। यहाँ पर थाइस की खूबसूरती के लिए ये दो विशेषण आए हैं। फ्लावर ऑफ यूथ, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। फ्लावर ऑफ यूथ मतलब युवावस्था में है, पूरी तरह से यौवन में भरी हुई है। ब्यूटीज प्राइड, और उसकी ब्यूटी जो है घमंड करने योग्य है। ब्यूटीज प्राइड, कवि ने यहाँ पे मेटाफर का प्रयोग किया है, रूपक अलंकार के माध्यम से समझाया है। फ्लावर ऑफ यूथ, उसकी जवानी को फूल की तरह बताया है। ब्यूटीज प्राइड, और उसकी जो ब्यूटी है वो प्राइड करने योग्य है, गर्व करने योग्य हैं। देखिए यहाँ पे कवि रेपिटेशन का प्रयोग करता है। Happy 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 pair, pair मतलब होता है जोड़ा। ये जोड़ा कितना खुश है, ये जोड़ा कितना खुश है, ये जोड़ा कितना खुश है। कौन सा जोड़ा? अलेक्जेंडर और थाइस जो बैठे हुए हैं, उस पेयर के लिए कवि ने यहाँ पे टाइमोथियस ने क्या कहा है? हैप्पी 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 पेयर। कवि रिपीट कर रहा है, रेपिटेशन अलंकार का प्रयोग यहाँ पे कवि ने किया है। जब किसी बात पे जोर डालना होता है तो वो उस बात को रिपीट किया जाता है। हैप्पी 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 पेयर, ये जोड़ा कितना खूबसूरत है, कितना खूबसूरत है, कितना खूबसूरत है। None but the brave, none but the brave, none but the brave.
deserve the fair. फिर यहाँ पे कवि रिपीटेशन प्रयोग करता है, none but the brave. None मतलब कोई नहीं, सिर्फ बहादुर। नन बट the brave, कोई नहीं सिर्फ बहादुर, कोई नहीं सिर्फ बहादुर योग्य व्यक्ति ही डिजर्व करते हैं। डिजर्व मतलब योग्य होते हैं, the fair सुंदर चीज़ों के। कवि यहाँ क्या कर रहा है कि कोई नहीं, सिर्फ बहादुर जो व्यक्ति होते हैं वही डिजर्व करते हैं फेयर सुंदर चीज़ों का, यानी सुंदर चीज़ों का प्रयोग सिर्फ वही व्यक्ति कर सकता है। सुंदर चीज़ों से मतलब यहाँ थाइस के लिए आया है, वही कर सकता है उनका उपयोग जो बहादुर हो और कोई नहीं, जिसको डर ना हो, जो बहादुर हो वही फेयर सुंदर चीज़ों का उपयोग कर सकता है। यहाँ अलेक्जेंडर के लिए आया है कि सिर्फ अलेक्जेंडर ही था इसका प्रयोग कर सकता है, उपयोग कर सकता है। इसके बाद ये एक स्टेंजा खत्म हो जाता है और दूसरा स्टेंजा देखिए, Timotheus place on high. Timotheus जो है वो भी ऊंचे सिंहासन पे बैठा हुआ है। टाइमोथियस कौन है? टाइमोथियस संगीतकार है। Timotheus place on high, place मतलब होता है रखा है, यहाँ रखने से मतलब है बैठा है, ऑन हाई ऊंचे सिंहासन पे। जैसे हमने कहीं पे शादी विवाह में देखा है, वो जो बजाने वाले आते हैं वो कहीं ऊंचे सिंहासन पे बैठ जाते हैं और वो बजाते हैं। ऐसे ही टाइमोथियस जो है यहाँ पर उसका संगीत बजा रहा है। Amid the tuneful choir, choir का मतलब होता है संगीत। Tuneful with flying fingers touch the lyre. Flying fingers चंचल अंगुलियों से, फ्लाइंग मतलब उड़ती हुई है फिंगर्स यानी अंगुलियों से, यहाँ उड़ती हुई अंगुलियां नहीं है, चंचल अंगुलियों से मतलब जल्दी से। अमिड यानी बीच में, ट्यूनफुल क्योर उस संगीत के बीच में, ट्यूनफुल संगीत के बीच में, स्वर, क्योर से मतलब है क्वायर मतलब स्वर, उस संगीत के बीच में विद फ्लाइंग फिंगर्स चंचल अंगुलियों से टच the lyre, उसने लायर को छुआ। लायर एक वाद्य यंत्र होता है अर्थात वीणा। टाइमोथियस ने चंचल अंगुलियों से उन स्वरों के बीच में से क्या किया, लायर को छुआ। The trembling notes ascend the sky. Trembling मतलब कांपते हुए, वाइब्रेट करते हुए, नोट्स मतलब स्वर, असेंड यानी ऊपर उठने लगे, the sky आसमान की ओर। जब टाइमोथियस ने वीणा को छुआ उसकी चंचल अंगुलियों से तो क्या हुआ, the trembling notes कांपता हुआ स्वर, स्वर से मतलब है गीत, असेंड यानी ऊपर उठने लगा, the sky आसमान की ओर, क्योंकि टाइमोथियस जो है ऊंचे आसमान में बैठा हुआ है, ऊंचे सिंहासन पे बैठा हुआ है। तो जब उसने चंचल अंगुलियों से लायर को छुआ तो उसमें से संगीत निकलने लगा। एंड हेवनली जॉयज इंस्पायर, और उसके संगीत ने क्या किया, एंड हेवनली जॉय स्वर्गीय आनंद, इंस्पायर प्रेरित हो गए। यानी जब उसका संगीत बजने लगा, टाइमोथियस का संगीत बजने लगा, तो स्वर्ग में भी हेवनली जॉय स्वर्गीय आनंद इंस्पायर प्रेरित करने लगा, यानी वहाँ बैठे लोगों को स्वर्गीय आनंद आने लगा। The song began from Jove, और टाइमोथियस ने संगीत की शुरुआत कहाँ से की? जव से, जव जुपिटर से। यहाँ पे बृहस्पति के लिए आया है। The song began from Jove, और टाइमोथियस का संगीत जो है जव से स्टार्ट हुआ, जुपिटर से स्टार्ट हुआ। Who left his blissful seat above, Jupiter ने अपनी ब्लिसफुल सीट को छोड़ दिया। यानी जुपिटर एक देवता है और वह संगीत के प्रभाव में आकर के वहाँ पर जो अपना सिंहासन था, ब्लिसफुल सीट से मतलब है शाही सिंहासन, अबाव ऊपर, ऊपर से मतलब स्वर्ग से, लेफ्ट छोड़ करके आ गया। Such is the power of mighty love, क्यों? क्योंकि ये माइटी लव का पावर था। सच is the power, ये प्रभाव था माइटी लव, पावरफुल, माइटी का मतलब होता है शक्तिशाली, लव प्रेम का, क्योंकि ये शक्तिशाली प्रेम का प्रभाव था। A dragon fiery form belied the god. A dragon, dragon, उसने एक ड्रैगन का रूप धारण किया। ड्रैगन का मतलब होता है देवदूत, देवदूत का रूप धारण किया। फायरी मतलब चमकता हुआ, फॉर्म, फॉर्म का मतलब होता है रूप, उसने एक चमकीले देवदूत का रूप धारण किया। बिलाइड the God, उस गॉड ने। बिलाइड मतलब वेश, the God उस गॉड ने। लाई का मतलब होता है झूठा, यहाँ पे झूठे से मतलब है छदम, छद्म वेश धारण किया। जुपिटर ने क्या किया? और ड्रैगन फायरी, एक फायरी यानी खतरनाक आग जैसा ड्रैगन देवदूत का फॉर्म रूप बिलाइड धारण कर लिया उस गॉड ने। यानी वो जो गॉड थे जुपिटर, उन्होंने अपना रूप चेंज कर लिया। Sublime on a radiant spire rode he rode, sublime श्रेष्ठ, अच्छा, ऑन रेडिएंट चमकीला स्पायर, ही रोड उसने सवारी की। वहाँ से स्वर्ग से धरती पे आने के लिए उन्होंने एक चमकीले स्पायर की सवारी की। रोड का मतलब होता है राइड की सेकंड फॉर्म होती है रोड, सवारी की, यानी वो स्वर्ग से एक चमकीले स्पायर में बैठ करके आ गया।
When he to fair Olympia pressed and while he sought her snowy breast. When जब ही उन्होंने फेर सुंदर ओलंपिया को देखा, जब उन्होंने इस धरती पे सुंदर ओलंपिया को देखा, प्रेस्ड यानी पावर, प्रेस में आ गया वो। प्रेस का मतलब होता है दबाना, यहाँ पर इसका मतलब होता है प्रभाव। वो प्रेम के प्रभाव में आ गया, प्रेम के प्रभाव के द्वारा उसको दबाया गया। And sought he her snowy breast, जब उसने खूबसूरत ओलंपिया को देखा, सॉट मतलब देखा, खोजा, हर स्नोवी ब्रेस्ट उसके खूबसूरत ब्रेस्ट को। And round her slender waist he curled, फिर वह उसकी पतली कमर से लिपट गया। राउंड हर स्लेंडर, स्लेंडर का मतलब होता है पतली, वेस्ट मतलब कमर से, कर्ल्ड लिपट गया। And stamped an image of himself, and stamped, stamped मतलब छोड़, स्टैम्प मतलब छाप, इमेज, स्टैम्प उसने अपनी इमेज छोड़ दी। A sovereign of the world, इस दुनिया के लिए उसने संप्रभु दिया। सॉवरेन का मतलब होता है संप्रभु, वर्ल्ड दुनिया का। यानी जब उसने ओलंपिया को देखा तो उन दोनों के प्रेम का रिजल्ट क्या हुआ? स्टैम्प एन इमेज, उसने अपनी इमेज छोड़ दी, छाप छोड़ दी। और वो छाप किस रूप में छोड़ी? The sovereign of the world, दुनिया को एक संप्रभु मिल गया, यानी अलेक्जेंडर की उत्पत्ति। उन दोनों के प्रेम का प्रभाव क्या हुआ? अलेक्जेंडर की उत्पत्ति। जुपिटर और ओलंपिया के प्रेम का प्रभाव अलेक्जेंडर की उत्पत्ति, जो कि इस दुनिया का संप्रभु है। जब इस तरह का संगीत सुना, the listening crowd admire the lofty sound. Lofty मतलब ये जो कोमल जो साउंड था, ये जो प्रेम का साउंड था, उसको सुन करके the listening crowd, इस लिसनिंग सुनने वाली क्राउड भीड़ ने एडमायर प्रशंसा करने लगी the lofty sound उस संगीत की। जब वहाँ पे उपस्थित लोगों ने इस संगीत को सुना तो वहाँ के लोग उसकी प्रशंसा करने लगे। A present deity they shout around, वे चारों तरफ से चिल्लाने लगे। दे वे, शाउट चिल्लाने लगे, अराउंड चारों तरफ से, क्या चिल्लाने लगे? अ प्रेजेंट डिएटी, एक देवता बेटा है। प्रेजेंट मतलब उपस्थित है, डिएटी मतलब देवता। सब चारों तरफ से चिल्लाने लगे कि हमारे बीच में देवता बैठा है। अ प्रेजेंट डिएटी, देवता विद्यमान है। The vaulted roof rebound, वो जो मेहराबदार छत थी, वोल्टेड मतलब मेहराबदार, रूफ छत, रीबाउंड वो गूंजने लगी, मेहराबदार छत जो है गूंजने लगी चारों तरफ से। With ravished ear the monarch hear, ravished मतलब जबरदस्ती से, ईयर्स मतलब कानों से। जब चारों तरफ से आवाज़ गूंजने लगी तो राजा को क्या है, अपने कान बंद करने पड़े। रेविश्ड ईयर जबरदस्ती कानों से, the monarch here राजा को वह सुनना पड़ा। वो जो शोर गूंज रहा था, हमारे बीच में देवता है, हमारे बीच में देवता है, उसको राजा को सुनना पड़ा। अज्यूम the God, और वो फिर जो गॉड है अर्थात अलेक्जेंडर। अज्यूम मतलब स्वीकार करता है, सबसे कहता है कि हाँ ठीक है। अज्यूम the God स्वीकार करता है, अफेक्ट टू नोड और गर्दन हिलाता है। नोड का मतलब होता है गर्दन, affect the affect to nod गर्दन हिलाता है। And seem to shake the sphere, और ऐसा लगता है जैसे वो ब्रह्मांड को हिला देगा। एंड सीम्स प्रतीत होता है, वो गर्व से भर जाता है। सीम्स टू शेक हिला देगा the spear ब्रह्मांड को, और ऐसा लगता है जैसे वो ब्रह्मांड को हिला देगा। इस तरह से ये जो संगीत है, सबसे पहले टाइमोथियस ने अलेक्जेंडर की उत्पत्ति से संबंधित संगीत गाया। अब इसके बाद वह दूसरा जो संगीत है बेकस के बारे में शुरू करेगा। The praise of Bacchus then the sweet musician sung. The praise of Bacchus, Bacchus की प्रशंसा में, then फिर the sweet musician उस संगीतकार ने संग गाया। संगीतकार कौन है यहाँ पे? टाइमोथियस। जब पहली बार उसने अलेक्जेंडर की उत्पत्ति के बारे में संगीत गाया, दूसरे स्टेंजा में वो बेकस की प्रशंसा में गीत गाता है। The praise of Bacchus, Bacchus की प्रशंसा में then the sweet musician उस मधुर संगीतकार ने संग गीत गाया। Of Bacchus ever fair and ever young. Bacchus कैसे देवता हैं? एवर फेयर हमेशा सुंदर दिखने वाले, एवर यंग हमेशा यंग दिखने वाले। बेकस कैसे देवता हैं? जो हमेशा सुंदर दिखते हैं और हमेशा यंग दिखते हैं। The jolly God बहुत ही मस्त देवता है। जोली का मतलब होता है मस्त। इन ट्रायम्फ कम्स, और ये विजय के बाद आते हैं। शराब कब पी जाती है? जब हम किसी चीज़ में, किसी युद्ध में विजय प्राप्त कर लेते हैं, जब हम किसी कंपटीशन में सफलता प्राप्त कर लेते हैं तो लोग एंजॉय करते हैं शराब का। The jolly God बहुत ही मस्त देवता है। इन ट्रायम्फ कम्स, और ये विजय के बाद आता है। Sound the trumpet beat the drum. Timotheus जो है अपने साथियों से कहता है साउंड the trumpet, trumpet बजने दो। ट्रम्पेट मतलब तुरही, तुरही को बजने दो, ये एक वाद्य यंत्र होता है। साउंड the trumpet, trumpet बजाओ। बीट the drum, ढोल को पीटो। बीट मतलब पीटो, ड्रम ढोल को, ढोल पीटो, तुरही बजाओ। Flush with a purple grace he shows his honest face. Flushed with purple grace, purple यानी बैंगनी कलर की ग्रेस कृपा उसके चेहरे पे दिखती है। जब कोई शराब पी लेता है तो उसका चेहरा जो है पर्पल हो जाता है। प्लस यानी चमकने लगा, with a purple grace, purple grace से he shows his honest face, वो उसका ईमानदार चेहरा दिखाता है।
यहाँ पे बेकस की बात है, जब बेकस आता है तो कैसे आता है? Flush with purple grace, purple grace लिए हुए। He shows his honest face, वो उसका ईमानदार चेहरा दिखाता है। यहाँ बेकस जो है वो ईमानदारी के लिए प्रसिद्ध है। कोई भी व्यक्ति शराब पीने के बाद झूठ नहीं बोलता है, वो अपने दिल की बात को बयां करता है। इसीलिए कहा है he shows his purple, he shows his honest face, वो उसका ईमानदार चेहरा दिखाता है। Now gives the hautboy breath, अब हॉट बॉय को बजाओ। हॉट बॉय एक वाद्य यंत्र होता है। हॉट बॉय मसक को बोलते हैं। ब्रेथ जो हवा से बचता है, सांस से बचता है, जो फूंक मारने से बचता है। टाइमोथियस कहता है now give the breath, hautboy breath, अब हॉट बॉय को बजाओ, मसक को बजाओ। He comes, he comes, वो आ रहा है, वो आ रहा है। कौन आ रहा है? बेकस आ रहा है, बेकस आ रहा है। Bacchus ever fair and young, Bacchus जो है हमेशा फेयर रहता है, हमेशा यंग रहता है। बेकस शराब के जो देवता हैं हमेशा युवा रहते हैं, हमेशा सुंदर रहते हैं, हमेशा युवा रहते हैं। Drinking joy did first ordain, ordain मतलब ऑर्डर दिया गया। ड्रिंकिंग जॉय, पीना तो आनंद है, आनंद के लिए लोग पीते हैं। ड्रिंकिंग जॉय, पीना तो आनंद है, शराब पियो। Did first ordain, ऐसा ऑर्डर दिया गया। Bacchus blessing are treasure, Bacchus के पास खजाना है। ट्रेजर का मतलब खजाना, किसका? ब्लेसिंग्स, आशीर्वाद का। बेकस के पास तो खूब सारा आशीर्वाद है, उसके पास आशीर्वाद का खजाना है। Drinking is the soldier's pleasure, और पीना तो सिपाहियों के लिए आनंद है। टाइमोथियस कहता है drinking is the soldier's pleasure, पीना तो सिपाहियों के लिए आनंद है। रिच the treasure, ये खजाना बड़ा महान है, यानी बेकस का जो खजाना है वो बहुत विशाल है, कभी ख़त्म नहीं होता। स्वीट the pleasure, और इससे मिलने वाला जो आनंद है वो बड़ा स्वीट है। Sweet is pleasure after pain, और पेन के बाद जो प्लेजर मिलता है वो बड़ा स्वीट होता है। स्वीट is pleasure, pleasure मतलब आनंद, पेन दर्द के बाद, दर्द के बाद जो आनंद मिलता है वो बड़ा स्वीट होता है। जब सिपाही युद्ध में लड़ते हैं, मार काट घाव उनके हो जाते हैं, और उसके बाद जब वे शराब पीते हैं तो उन दुखों को वो भूल जाते हैं। इसीलिए कहा है sweet is pleasure after pain, दर्द के बाद पीना बड़ा स्वीट होता है। Soothed with the sound the king grew vain, जब बेकस की प्रशंसा में गीत चल रहा था, सूद्ड विद the sound, इस साउंड से सूद ने प्रसन्न हो गया। The sound, इस साउंड से the king grew when, और राजा घमंडी हो गया।
ये जो संगीत चल रहा था बेकस की प्रशंसा में, उससे प्रसन्न होकर के राजा घमंडी हो गया। Fought all his battles over again, और उसको ऐसा लगा जैसे उसने पूरे युद्धों को फिर से लड़ा। Fought all his battles, battles मतलब युद्धों को, फोर्ट यानी लड़ा, ओवर अगेन बार बार, बार बार जैसे वो उन युद्धों को लड़ रहा है। And thrice he routed all his foe, और तीन बार उसने काट डाले। थ्रिस मतलब तीन बार, राउटेड काट डाले, ऑल his foes उसके सारे शत्रु। And thrice he slew the slain, slew मतलब काट डाला, स्लेन मतलब कत्ल जो हो रहा था जिनको, उन्होंने तीन तीन बार उन सिपाहियों को फिर से काट डाला जो पहले से ही कटे हुए थे। The master saw the madness rise. Master, यहाँ पे मास्टर कौन है? टाइमोथियस, जो संगीत चला रहा है, जो संगीत बजा रहा है। The master saw, उस मास्टर ने देखा, टाइमोथियस ने देखा, the madness rise, पागलपन उत्पन्न हो गया है। उसने देखा कि अलेक्जेंडर जो है उसके ऊपर पागल पर हावी हो गया है। His glowing cheeks, his radiant eyes, उसके गाल चमकने लगे। His radiant ardent eyes, उसकी आंखें जो है उनमें रोशनी आ गई। आर्डेंट मतलब तीव्र हो गई। His glowing chicks, उसके गाल चमकने लगे। His ardent eyes, उसकी आंखों में चमक आ गई। And while he heaven and earth defied, और ऐसा लग रहा था जैसे वह स्वर्ग से लेकर धरती तक डिफाई कर देगा, परास्त कर देगा। And while he heaven and earth defied, वह स्वर्ग और धरती को डिफाई कर देगा, परास्त कर देगा। Change his hand and checked his pride, तो यहाँ पे फिर टाइमोथियस क्या करता है? चेंज his hand, उसने अपना हैंड चेंज किया। उसने जो वीणा को बजा रहा था तो उसने वीणा को बजाना छोड़ दिया। चेंज his hand, उसने अपना हैंड चेंज किया। एंड चेक्ड his pride, और उसके घमंड को भी चेक किया। यहाँ his pride किसके लिए है? अलेक्जेंडर के लिए, क्योंकि अलेक्जेंडर शराब के नशे में उन्मत्त हो गया था। ऐसा लग रहा था जैसे वो स्वर्ग और धरती को परास्त कर देगा। जब टाइमोथियस ने ये सब चीज़ें देखी तो वो समझ गया कि अब इसके घमंड को रोकना पड़ेगा, इसके जोश को रोकना पड़ेगा। He choose a mournful muse. Muse का मतलब होता है संगीत। अलेक्जेंडर ने दुखी करने वाला संगीत चुना। ही चूज, उसने चुना अ मोर्नफुल म्यूज। मोर्नफुल का मतलब होता है विलाप करने वाला। सॉफ्ट पिट्टी टू इन्फ्यूज, उसके अंदर दया की भावना भरने के लिए। सॉफ्ट पिट्टी, पिट्टी का मतलब होता है दया, सॉफ्ट यानी कोमल, टू इन्फ्यूज, इन्फ्यूज का मतलब भरने के लिए। अलेक्जेंडर में दया की भावना भरने के लिए उसने मोर्नफुल संगीत को चुना। मोर्नफुल का मतलब होता है विलापपूर्ण। जब किसी की मृत्यु हो जाती है उसके ऊपर जो शोक गीत गाया जाता है उसको कहा जाता है मोर्नफुल। तो यहाँ पर अलेक्जेंडर को उसके घमंड को रोकने के लिए टाइमोथियस ने सॉफ्ट पिट्टी वाला गीत चुना।
वो सॉफ्ट पिट्टी वाला गीत कौन सा था, ये अब हम यहाँ पे देखेंगे। वो सॉफ्ट पिट्टी वाला गीत हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे और इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है। अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए। Thank you.